Hello guys, welcome back to my channel Easy Tricks. और आज का हमारा टॉपिक है difference between kind of writs. अगर हमारे फंडामेंटल राइट्स का वायलेशन होता है तो कॉन्स्टिट्यूशन से हमें कुछ रेमेडी मिली हुई है, जिसके थ्रू हम सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में डायरेक्टली writs फाइल कर सकते हैं और रेमेडी क्लेम कर सकते हैं। जैसा कि आपको मालूम होगा कि फाइव टाइप्स की writs होती हैं और सभी writs को इंडिविजुअली वीडियोस में पहले बताया जा चुका है। उन वीडियोस को देखने के लिए आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और आज हम बात करेंगे इन सभी writs में क्या डिफरेंस होते हैं। इससे हमें writs भी क्लियर हो जाएंगी, साथ ही हमारे को डिफरेंस भी पता चल जाएगा। तो हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये पांच writs होती हैं, habeas corpus, mandamus, certiorari, prohibition, quo warranto. सबसे पहले हम इनके मीनिंग जानते हैं। ये सभी लेटिन वर्ड्स हैं या लेटिन टर्म्स हैं और हम पहले इनका इंग्लिश में मीनिंग जान लेते हैं। सो, हमारी फर्स्ट writ Habeas Corpus, इसका मीनिंग होता है टू हैव अ बॉडी। आप अगर इन सभी मीनिंग्स को भी याद कर लें तो उससे भी आपको इन writs का कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाएगा। जब भी कोई पर्सन किसी दूसरे पर्सन को इलीगली डिटेन करके रखता है तो जिस पर्सन को डिटेन करके रखा गया है, या तो वो या उसके फैमिली मेम्बर्स या रिलेटिव या फ्रेंड्स, कोई भी पर्सन इस writ का यूज़ करके जिस पर्सन को इलीगली डिटेन करा गया है उसे सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के ऑर्डर्स पर कोर्ट में प्रेजेंट किया जाएगा। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट writ के मीनिंग की, जो कि है Mandamus. इसका मीनिंग होता है टू परफॉर्म अ पब्लिक और statutory duty. Next writ is certiorari, इसका मीनिंग है to be certified. Fourth is prohibition, इसका मीनिंग है to forbid. And fifth is quo warranto, जिसका मीनिंग होता है बाय what authority. अब हम जानेंगे कि इन writs का पर्पस क्या होता है या किन केसेस में कौन सी writ को फाइल किया जाएगा। तो सबसे पहले बात करते हैं हमारी फर्स्ट writ की, जो कि है habeas corpus. In the case of holding another person in custody illegally. जब भी किसी पर्सन को इलीगली डिटेन किया जाता है तो वो पर्सन या उसके रिलेटिव या फ्रेंड्स कोर्ट में Habeas Corpus writ को फाइल कर सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में, जिस भी कोर्ट में इस writ को फाइल किया जाएगा वो कोर्ट ऐसा ऑर्डर देगा कि जिस पर्सन को इलीगली डिटेन किया गया है उसे कोर्ट में प्रेजेंट किया जाए। Next is Mandamus. जब भी कोई सबॉर्डिनेट कोर्ट, कॉरपोरेशन या पब्लिक अथॉरिटी अपनी पब्लिक ड्यूटीज़ को अच्छे से परफॉर्म नहीं करती है तो उस केस में सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट उनको ऑर्डर देती है कि जो भी काम वो करने के लिए बाउंड हैं उसे परफॉर्म करें। इस Mandamus writ के कॉन्सेप्ट को याद रखने के लिए हम इजी ट्रिक से जानते हैं। जैसे कि इस ट्रिक का नाम है Mandamus, इसे हम मैंडेटरी वर्ड से भी याद रख सकते हैं। मैंडेटरी का मीनिंग होता है जैसे कि किसी काम को ज़रूरी करना। तो आप यहाँ याद रख सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट पब्लिक अथॉरिटी को जो भी काम करना मैंडेटरी है उसके लिए वो इस writ के थ्रू ऑर्डर दे सकते हैं। Mandamus writ means mandatory work for subordinate courts, corporation और पब्लिक अथॉरिटी। इस ट्रिक के थ्रू आप इसे इजीली याद कर पाएंगे। अब हम देखते हैं हमारी नेक्स्ट writ जो कि है Certiorari, जिसका मीनिंग है टू बी सर्टिफाइड। यहाँ पर हम अपनी थर्ड writ और फोर्थ writ को साथ में ही याद करेंगे क्योंकि इन दोनों के कॉन्सेप्ट काफ़ी सिमिलर हैं। अगर हम इन दोनों को साथ में ही याद रखेंगे तो हमें इजीली ये याद रहेगा। इसके लिए हम पहले कॉन्सेप्ट को समझते हैं। जब भी कोई लोअर कोर्ट या ट्राइब्यूनल किसी भी केस पर प्रोसीडिंग्स चला रहे होते हैं तो उन्हें प्रोसीडिंग के बाद उस पर डिसीजन सुनाना होता है। अब यहाँ पर एक बात बहुत ज़रूरी है, जब भी कोई कोर्ट या ट्राइब्यूनल किसी भी केस पर प्रोसीडिंग करते हैं तो उन्हें चाहिए कि वो केस उनकी जुरिस्डिक्शन में ही होना चाहिए। जुरिस्डिक्शन का मीनिंग होता है लीगल पावर या अथॉरिटी, यानी कि उस पर्टिकुलर कोर्ट के पास जिस केस को वो ट्राई कर रही है उस केस को ट्राई करने की अथॉरिटी होनी चाहिए। पर अगर कोई भी लोअर कोर्ट या ट्राइब्यूनल किसी ऐसे केस को ट्राई करती है जिसको प्रोसीडिंग करने की अथॉरिटी उस कोर्ट के पास नहीं है, तो उस केस में सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट Certiorari या Prohibition की writ का यूज़ करते हुए उस केस को अपने पास ट्रांसफ़र कर सकते हैं, क्योंकि लोअर कोर्ट ऐसे केस की प्रोसीडिंग कर रही है जिसकी अथॉरिटी उसके पास है ही नहीं, तो उस केस में सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट उस केस को अपने पास ट्रांसफ़र कर लेंगे। हमारी थर्ड writ और फोर्थ writ दोनों ही इसी कॉन्सेप्ट से रिलेटेड है, बस दोनों में एक डिफरेंस है। Certiorari में जब लोअर कोर्ट अपना डिसीज़न सुना चुकी है उसके बाद सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट उस केस को अपने पास ट्रांसफ़र करते हैं और जो डिसीज़न लोअर कोर्ट ने सुनाया है उस डिसीज़न को क्वैश कर दिया जाएगा और केस को अपने पास ट्रांसफ़र कर लिया जाएगा। और हमारी नेक्स्ट writ में यानी कि Prohibition writ में केस को डिसीज़न आने से पहले ही अपने पास ट्रांसफ़र कर लिया जाएगा। तो इन दोनों writs का कॉन्सेप्ट सिमिलर है, बस एक पर्टिकुलर डिफरेंस ही है। Certiorari में डिसीज़न आने के बाद केस को ट्रांसफ़र किया जाता है और Prohibition में डिसीज़न आने से पहले ही उसे अपने पास ट्रांसफ़र करा लिया जाता है। किस writ में लोअर कोर्ट के डिसीज़न से पहले केस को ट्रांसफ़र किया जाता है सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के पास और किस केस में बाद में, इसको याद रखने के लिए भी हम एक ट्रिक को यूज़ करेंगे। Certiorari से आप याद रख सकते हैं क्योर और Prohibition से आप याद रख सकते हैं prevention. Certiorari cure, prohibition prevention. Cure का मीनिंग होता है कुछ भी गलत होने के बाद उसे ठीक करना और प्रिवेंशन का मीनिंग होता है कुछ भी गलत होने से पहले ही उसे रोकना। क्योर यानी कि Certiorari में डिसीज़न आने के बाद उसे ट्रांसफ़र किया जाता है यानी कि क्योर किया जाता है। प्रिवेंशन यानी कि Prohibition में डिसीज़न आने से पहले ही उसे अपने पास ट्रांसफ़र कर लिया जाता है। अब हम बात करते हैं हमारे नेक्स्ट writ की जो कि है Quo Warranto, जिसका मीनिंग है बाय what authority. जब भी कोई पब्लिक ऑफिसर अपना ऑफिस होल्ड करता है तो उसे चाहिए कि वो लीगली उस पोजीशन को होल्ड करे, यानी कि उस पोजीशन को होल्ड करने के लिए जो भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उसे वो फुलफ़िल करे। पर अगर वो ऐसा नहीं करता है तो सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में writ फाइल करके उससे ये पूछा जा सकता है कि उसने किस अथॉरिटी से वो पोजीशन होल्ड की हुई है। इसे हम एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। जैसे कि एक 63 इयर्स ओल्ड पर्सन एक पब्लिक ऑफिस होल्ड किए हुए है, पर आपको मालूम होगा कि 60 इयर्स रिटायरमेंट एज होती है, तो उस पर्सन को Quo Warranto की writ फाइल करके उसने जो इलीगली पोजीशन होल्ड की हुई है उससे रिमूव कराया जा सकता है। नेक्स्ट अब हम जानते हैं कि किसके अगेंस्ट ये writ फाइल की जाएंगी। सबसे पहले बात करते हैं हमारी writ Habeas Corpus की। जिस भी पर्सन ने किसी दूसरे पर्सन को इलीगली डिटेन किया हुआ है उस पर्सन के अगेंस्ट ये writ फाइल की जाती है। सेकंड writ है Mandamus. इस writ को किसी गवर्नमेंट, सबॉर्डिनेट कोर्ट, कॉरपोरेशन और पब्लिक अथॉरिटी के अगेंस्ट फाइल किया जा सकता है। नेक्स्ट हमारी Certiorari और Prohibition दोनों ही writ का कॉन्सेप्ट सेम है। दोनों को ही लोअर कोर्ट या ट्रिब्यूनल जो किसी ऐसे केस की प्रोसीडिंग कर रही हैं जिसके लिए वो अथॉराइज नहीं है, उनके अगेंस्ट इस writ को फाइल किया जा सकता है। लास्ट is Quo Warranto. इस writ को उस पब्लिक ऑफिसर के अगेंस्ट फाइल किया जाएगा जिसने इलीगली अपनी पोजीशन होल्ड की हुई है। अब हम सभी writs की ट्रिक्स को मेमोराइज कर लेते हैं। First is habeas corpus. Habeas means to have and corpus means body, यानी कि टू हैव अ बॉडी जब भी किसी पर्सन को इलीगली डिटेन किया जाता है। नेक्स्ट is Mandamus यानी कि मैंडेटरी। इसे हम मैंडेटरी वर्ड से याद करेंगे। जब कोई भी गवर्नमेंट, सबॉर्डिनेट कोर्ट, कॉरपोरेशन या पब्लिक अथॉरिटी किसी भी काम करने को ऑब्लाइज्ड हो या मैंडेटरी काम करना हो बट उसे नहीं करती तो सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट उसे Mandamus writ के अंडर ऑर्डर भेज सकती है। Next is certiorari and prohibition. जैसे कि बताया गया है कि इनका कॉन्सेप्ट सेम है। Certiorari को हम याद रखेंगे क्योर से और Prohibition को प्रिवेंशन से। क्योर यानी कि डिसीज़न आने के बाद उस केस को ट्रांसफ़र करना या क्योर करना, और Prohibition प्रिवेंशन यानी कि डिसीज़न आने से पहले ही उसे ट्रांसफ़र कर लेना या कुछ भी गलत होने से पहले ही उसे प्रिवेंट कर लेना, रोक लगा देना। नेक्स्ट is Quo Warranto. आप इसे याद रखेंगे वारंट से, Quo Warranto वारंट। जब भी कोई पब्लिक ऑफिसर कुछ भी पोजीशन जिसे उसने इलीगली होल्ड किया हुआ है उसके लिए उसे वारंट भेजकर रिमूव करा सकते हैं। I hope आपको ये ट्रिक्स अच्छे से समझ आई होगी और ये writs आपको क्लियर हो गई होंगी, साथ ही इनका डिफरेंस भी आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, और आगे आने वाली वीडियोस आपको मिल सके इसके लिए बेल आइकन पर प्रेस करें। अगर आप writs पर डिटेल्ड वीडियोस देखना चाहते हैं तो इसे आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और अगर आप किसी टॉपिक पर वीडियोस चाहते हैं जो कि लॉ रिलेटेड हो तो आप इसे कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करें। Thank you for watching the video.